सारी दुनिया है लॉकडाउन में, कोरोना है सबका रोना। डरने वाली बात नहीं है, सावधानी हमको रखनी है। एक मीटर की दूरी से ही बात है हम सबको करनी है। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। बच्चों आओ पढ़ो सभी, कोरोना से डरो नहीं। पढ़ना लिखना है सबको, आगे बढ़ना है सबको।
नमस्कार बच्चों, मैं ऋचा सिंह, प्रधानाचार्य राजकीय हाई स्कूल बघौली, आप सभी का गृह विज्ञान की एक इस कक्षा में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज जिस विषय पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है अध्याय पाँच, गृह गणित। आज हम इसके तीसरे और अंतिम भाग पर चर्चा करेंगे। आज के जो हमारे प्रमुख चर्चा के बिंदु रहेंगे वो हैं प्रतिशत की गणना करना, लाभ हानि की गणना करना और साधारण ब्याज हम सीखेंगे, यानी परसेंटेज, लाभ हानि, प्रॉफिट लॉस और सिंपल इंटरेस्ट के बारे में आज हम सीखेंगे। तो बच्चों, इससे पूर्व की कक्षा में हमने दशमलव संख्याओं को जोड़ना, दशमलव संख्याओं को घटाना, दशमलव संख्याओं को गुणा करना और दशमलव संख्याओं में भाग देना सीखा था, यानी addition, subtraction, multiplication and division of decimals सीखा था। बच्चों, आज के इस कक्षा को प्रारंभ करने से पहले हम आज के इस पाठ को पढ़ाए जाने का उद्देश्य देख लेते हैं। आज के इस पाठ को पढ़ने के पश्चात आप प्रतिशत की अवधारणा को समझ पाएंगे, प्रॉफिट लॉस या लाभ हानि किसे कहते हैं, लाभ हानि की गणना को समझ पाएंगे, ब्याज क्या होता है यानी कि इंटरेस्ट किसे कहते हैं इसको आप समझ पाएंगे, और साधारण ब्याज या सिंपल इंटरेस्ट और रेट ऑफ इंटरेस्ट, ब्याज दर की गणना को सीख पाएंगे। और इन सभी अवधारणाओं को आप अपने भावी जीवन में या अपने दैनिक जीवन में प्रयोग कर पाएंगे, पाएंगे। इसी विश्वास के साथ हम आज का अपना क्लास प्रारंभ करते हैं। हम अब अपने पहले कॉन्सेप्ट या पहली अवधारणा को से चलते हैं। सबसे पहले जो हमारी पहली अवधारणा है वो है प्रतिशत की गणना करना। बच्चों, प्रतिशत की गणना करने से पहले या इसके सवाल करने से पहले मैं आपको कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं उनके बारे में बता देना चाहती हूँ। सबसे पहले प्रतिशत गणित में किसी अनुपात को व्यक्त करने का माध्यम है, यानी जब हमें किसी रेशियो को बताना होता है, किसी रेशियो को कंपैरिजन करना पड़ता है, अनुपात को बताना पड़ता है, तो हम प्रतिशत का प्रयोग करते हैं। प्रतिशत का अर्थ है प्रति सौ या प्रति सैकड़ा, यानी कि परसेंटेज में हमेशा हम सौ में निकालते हैं, यानी सौ को आधार मानते हैं और उसी में हम परसेंटेज को कैलकुलेट करते हैं। प्रतिशत को गणितीय प्रतीक परसेंटेज से व्यक्त किया जाता है, यानी कि किसी भी संख्या के आगे यदि ये प्रतीक चिन्ह लगा हुआ है तो तब ये संख्या परसेंट में पढ़ी जाएगी, यानी कि पांच न पढ़ के ये पांच प्रतिशत पढ़ा जाएगा, ये पचहत्तर प्रतिशत पढ़ा जाएगा। साधारण भिन्न या दशमलव भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए हम सौ से गुणा करते हैं। कोई भी साधारण भिन्न या दशमलव भिन्न है और हमें उसे प्रतिशत में बदलना है, तो जैसे कोई भी साधारण भिन्न है चार बटे पाँच और हमें उसको प्रतिशत में बदलना है तो हम उसे सौ से गुणा करेंगे। प्रतिशत को दशमलव भिन्न या साधारण भिन्न में बदलने के लिए हम सौ से भाग देते हैं, यानी कि अगर सपोज लिखा हुआ है 56 परसेंट तो हम इसको अगर साधारण भिन्न में बदलेंगे बदलेंगे ये छप्पन प्रतिशत को, तो हम 56 अपॉन हंड्रेड लिखेंगे। तो बच्चों ये कुछ टर्मिनोलॉजी थी जिसको मैंने आपको बताया। अब हम अपने सवालों के माध्यम से एक एक करके प्रतिशत की गणना को समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला जो हमारा उदाहरण है वो है निम्नलिखित को हल कीजिए। 300 का 25 परसेंट, यहाँ पे हमें 300 का 25 परसेंट निकालना है। जब भी हमें किसी संख्या का 25 परसेंट निकालना होता है यानी का, तो सबसे पहले हम इस का को रिमूव करेंगे, का को हटाएंगे और इसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे 300 और इस का की जगह क्या लिख देंगे, इसकी जगह हम मल्टीप्लिकेशन का साइन लगा देंगे और 25 प्रतिशत। अभी मैंने आपको बताया कि प्रतिशत को साधारण भिन्न या दशमलव भिन्न में बदलने के लिए हम क्या करते हैं, हम भाग देते हैं, तो यहाँ पे हम भाग दे देंगे 100 से और अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे। तो कैसे सॉल्व करेंगे, हंड्रेड थ्री जा थ्री हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव, तो हमारा यहाँ पे जो आंसर आया वो कितना आया, सेवेंटी फाइव, यानी कि थ्री हंड्रेड का ट्वेंटी फाइव परसेंट अगर हमारा निक, हमें निकालना हो तो कितना आंसर आएगा, सेवेंटी फाइव आंसर आएगा। तो बच्चों आपने देखा कि कितनी आसानी के साथ यदि आपने पिछली स्लाइड को अच्छे से ध्यान से देखा, उसको समझा, तो हम कितनी आसानी के साथ इन सवालों को निकाल ले रहे हैं। अब हम एक और उदाहरण देखते हैं। निम्नलिखित प्रतिशत को साधारण भिन्न में बदलिए। अभी अभी मैंने आपको बताया कि किसी भी प्रतिशत को जब साधारण भिन्न में बदलना होता है तो हम इस प्रतिशत के साइन को रिमूव कर देते हैं, हटा देते हैं और इसको 100 से भाग दे देते हैं। तो अब हमने यहाँ पे सौ से भाग दे दिया। अब ज़ीरो से ज़ीरो हमने कैंसिल आउट कर दिया तो यहाँ पे जो हमारा साधारण भिन्न आ गया वो तीन बटे दस आ गया। चूँकि ये सरलतम संख्या है और अब और विभाजित नहीं होगी, अब और सरल रूप में नहीं आएगी तो यही हमारा उत्तर होगा। अगर हम इसे दशमलव में कन्वर्ट करना चाहें तो हम दस से तीन में भाग दे देंगे तो ज़ीरो पॉइंट थ्री हमारा आंसर आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि दशमलव के सवाल करने कितने आसान हैं। तो अब हम अपने एक और सवाल के साथ चलते हैं। यहाँ पर ये एक इबारती सवाल है। बच्चों, मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपके एग्जाम में ज़्यादातर इबारती सवाल ही पूछे जाएंगे, इसलिए इबारती सवालों को करना ज़रूरी है। हम सवाल को समझने का प्रयास करते हैं। एक परिवार अपनी कुल मासिक आय का, कुल मासिक आय का, यहाँ पे ये ध्यान रखिएगा कि कुल मासिक आय का 60 प्रतिशत भोजन पर खर्च करता है, यानी कि यहाँ पे प्रतिशत में दिया हुआ है कि अपनी कुल मासिक आय का 60 प्रतिशत भोजन पे खर्च करता है। उसका मासिक वेतन रुपए पैंतीस सौ है, यानी कि वो हर महीने उसका जो वेतन है, उसको जो सैलरी मिल रही है, जो जिस भी नौकरी से वो वेतन कम ले रहा है, तो वहां पे वो पैंतीस पैंतीस सौ रुपये है और खेती से वो पच्चीस सौ रुपये आमदनी कर रहा है, यानी कि खेती से उसको पच्चीस सौ रुपये हर महीने आमदनी हो रही है। तो वह भोजन पर प्रति माह कितना व्यय करता है? अब यहाँ समझने वाली बात है कि भोजन पर प्रति माह कितना व्यय करता है निकालने के लिए आपको यहाँ पहले ही बताया जा चुका है कि कुल मासिक आय का 60 प्रतिशत, तो कुल मासिक आय, तो पहले हमें कुल मासिक आय देखनी पड़ेगी। तो इसके लिए जितने भी सोर्सेज हैं उनकी जो आय है वो जोड़ लेते हैं। तो यहाँ दो सोर्सेज से मासिक आय है, एक तो पैंतीस सौ रुपये मासिक वेतन है, खेती से प्राप्त आमदनी रुपये पच्चीस सौ है, तो इन दोनों को हम जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा रुपये छः हजार, छः हजार। तो ये जो है ये कुल मासिक आमदनी हो जाएगी। अब इस कुल आमदनी का 60 प्रतिशत, तो इस आमदनी का 60 प्रतिशत चूंकि वो व्यय कर रहा है तो हम 6000 का 60 प्रतिशत निकालेंगे। अभी पिछली स्लाइड में ही मैंने आपको 300 का 25 परसेंट निकालना बताया है, तो यहाँ पे हम 6000 का 60 प्रतिशत निकालेंगे। तो मैंने आपको बताया किसी भी संख्या का जो सर्टेन परसेंट निकालने के लिए हम क्या करते हैं, पहले का को रिमूव करते हैं और का हटाने के लिए हम मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहाँ हमने ये मल्टीप्लाई कर दिया। अब हम परसेंटेज के साइन को भी हमने रिमूव कर दिया 60 प्रतिशत में से, और उसकी जगह हमने 100 से भाग दे दिया। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, ये दो जीरो दो जीरो से कैंसिल आउट हो गए। 60 into sixty is equal to थर्टी सिक्स हंड्रेड। तो यहाँ पे कुल मासिक आय कितनी हो जाएगी, कुल भोजन पर प्रतिमाह कितना व्यय होगा, छत्तीस सौ रुपये व्यय होगा। यानी कि वह परिवार अब अगर छह हजार रुपये उसकी मासिक आमदनी है तो और वो अपनी आमदनी का साठ प्रतिशत पर भोजन पर व्यय कर रहा है तो फिर वो कितना व्यय कर रहा है, वो अपनी आमदनी का से छत्तीस सौ रुपये भोजन पर व्यय कर रहा है। तो बच्चों आप देख रहे हैं कि यदि आप थोड़ा सा ध्यान देंगे और सवाल को समझेंगे और दिए गए जो सूत्र हैं उनके या जो मैंने टर्म्स आपको बताए हैं उन पर ध्यान देंगे तो आप बड़ी आसानी से प्रतिशत के सवालों को हल कर पाएंगे। अब हम अपनी अपनी अगली अवधारणा की तरफ जाते हैं जो है लाभ हानि की गणना करना। बच्चों लाभ हानि, जब हम कोई व्यापार करते हैं तो वहां पर हमारे पास दो कंडीशंस होती हैं, एक तो या तो हमें लाभ होता है या हमें हानि होती है, सामान्यतः यही दो कंडीशंस होती हैं। तो आज हम लाभ और हानि की गणना करना सीखेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ टर्म्स मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रही हूँ जो लाभ हानि से संबंधित है। इनको आपको बहुत ध्यान से सुनना है और समझना है। कोई वस्तु जिस मूल्य पर खरीदी जाती है उसे उसका हम क्रय मूल्य कहते हैं। जिस मूल्य पर हम वस्तु को खरीदते हैं हम उसको क्रय मूल्य या कॉस्ट प्राइस कहते हैं, और इसको हम इंग्लिश में सीपी से भी डिनोट करते हैं। यह है कॉस्ट प्राइस। कोई वस्तु जिस मूल्य पर बेची जाती है, यानी कि जब हम किसी वस्तु को जिस मूल्य पर बेचते हैं तो हम उसको उसका सेलिंग प्राइस या विक्रय मूल्य कहते हैं, और उसको हम उस एसपी से भी डिनोट करते हैं। तो विक्रय मूल्य क्या हो गया, एसपी। अब तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि यदि विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से ज्यादा है, यानी कि जिस दाम पर हमने सामान बेचा अगर वो ज्यादा है, विक्रय मूल्य ज्यादा है, यानी कि selling price is greater than cost price, तो हमेशा हमको क्या होगा, लाभ होगा, यानी कि प्रॉफिट होगा। और यदि क्रय मूल्य, यानी कि अगर कॉस्ट प्राइस विक्रय मूल्य से ज्यादा है तो फिर हमें हानि होगी। इसको एक एग्जाम्पल से मैं आपको समझा दे रही हूं कि अगर मान लीजिए हमने कोई सामान दस रुपए का खरीदा और बीस रुपए में बेच दिया, तो दस रुपए हमारा क्रय मूल्य हो गया और विक्रय मूल्य क्या हो गया, बीस रुपए। तो जाहिर सी बात है दस रुपए हमारे पास बचेंगे तो हमें लाभ होगा। और इसी के विपरीत यदि हमने सामान बीस रुपए में खरीदा था और हमें उसे दस रुपए में बेचना पड़ा, तो वो दस रुपए जो का जो है वो हमें अपनी जेब से देने पड़े, यानी हमको नुकसान हुआ। तो यदि कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होगा और सेलिंग प्राइस कम होगा तो हमें नुकसान हो जाएगा। अब कुछ फॉर्मूलाज हैं यहाँ पे जिनकी मदद से हम अपने सवालों को हल करेंगे। इनको बहुत ध्यान से देखिए। पिछली भी कक्षा में मैंने आपको बताया था कि आप कॉपी और पेन के साथ बैठिए तो इन सवाल इन सूत्रों को, इन फॉर्मूलाज को आप समझते जाइए और कॉपी में उतारते जाइए, क्योंकि आगे के जो सवाल हल करेंगे वो इन पर ही बेस्ड होंगे। अब हम सबसे पहले फॉर्मूला पे आते हैं लाभ प्रतिशत। मैंने अभी आपको बताया था यहाँ दो कंडीशंस हो सकती हैं, लाभ और हानि। तो अगर हमें लाभ प्रतिशत निकालना हो तो हमें क्या निकालना पड़ेगा? लाभ, हमें एक तो प्रॉफिट चाहिए कि कितना हमें प्रॉफिट हुआ, और क्रय मूल्य चाहिए यानी कि कॉस्ट प्राइस चाहिए। तो लाभ गुणे सौ बटे क्रय मूल्य से हम जो है लाभ प्रतिशत को निकाल पाएँगे। अगर हानि प्रतिशत निकालना है, यानी कि अगर हमें कहीं पे हानि हो रही है तो कितनी हानि हो रही है, तो हम यहाँ पे हमें हानि पता होनी चाहिए कि हमें कुल कितनी हानि हुई, और गुणे सौ बटे क्रय मूल्य। तो आपने बच्चों जरा ध्यान दीजिए कि दोनों केसेस में देखिए कि चाहे लाभ प्रतिशत निकालना हो चाहे हानि प्रतिशत निकालना हो, दोनों में आधार हम क्रय मूल्य को ही यानी कि कॉस्ट प्राइस को ही मानेंगे। अब हमारा अगला जो फॉर्मूला है वो है क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य निकालने के लिए। क्रय मूल्य के लिए भी दो कंडीशंस है और विक्रय मूल्य के लिए भी यहाँ पे दो कंडीशंस है। क्रय मूल्य जब लाभ हो यानी जब हमें फायदा हो रहा है तब कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो 100 गुणे विक्रय मूल्य अपॉन 100 प्लस लाभ प्रतिशत, यानी हमें विक्रय मूल्य मालूम है, लाभ प्रतिशत मालूम है, तो हम आसानी से क्रय मूल्य निकाल सकते हैं जब हमें लाभ हो। और क्रय मूल्य जब हानि हो तो 100 गुणे विक्रय मूल्य बटे 100 माइनस हानि प्रतिशत, यानी कि हमें जब विक्रय मूल्य मालूम हो और हानि प्रतिशत मालूम हो तो हम क्रय मूल्य निकाल सकते हैं जब हमें हानि हो रही हो। अब विक्रय मूल्य और निकालने में भी दो कंडीशंस ही हैं, लाभ हो और जब हानि हो। तो जब लाभ हो तब विक्रय मूल्य का फॉर्मूला है क्रय मूल्य गुणे 100 प्लस लाभ प्रतिशत बटे 100, और विक्रय मूल्य जब हानि हो इसका फॉर्मूला है क्रय मूल्य गुणे 100 माइनस हानि प्रतिशत बटे 100। इन फॉर्मूलाज की मदद से हम बहुत आसानी से अपने सवाल निकाल लेंगे। तो आइए हम अपने एक एक सवाल की तरफ चलते हैं, इनको निकालने का प्रयास करते हैं। पहला सवाल है, एक दुकानदार ने 10 कुर्सियां रुपए तीन हजार में खरीदी। अब यहाँ पे एक दुकानदार ने 10 कुर्सियां रुपए तीन हजार में खरीदी, यानी कि कॉस्ट प्राइस कितना है तीन हजार रुपए, और उन्हें चार हजार रुपए में बेच दिया। सेलिंग प्राइस कितना है यहाँ चार हजार रुपए। तो आपको प्रतिशत लाभ निकालना है। लाभ परसेंट का फॉर्मूला मैंने अभी पिछली स्लाइड में आपको बताया, लाभ प्रतिशत निकालने के लिए लाभ गुणे सौ बटे क्रय मूल्य। तो यहाँ पे आपको लाभ नहीं पता है, लेकिन लाभ की जगह क्या पता है? लाभ की जगह आपको विक्रय मूल्य पता है। और आपको ये भी मैंने बताया कि जब विक्रय मूल्य ज्यादा होता है, क्रय मूल्य कम होता है, तो हमेशा लाभ होता है। तो लाभ हम यहाँ पे आराम से निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे लाभ हमें निकालने के लिए? अगर हम सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को माइनस कर देंगे, यानी कि चार हजार में से चार हजार में से तीन हजार को माइनस कर देंगे तो हमारा यहाँ पे जो है टोटल ला, लाभ आ जाएगा, यानी कि एक हजार रुपये हमें लाभ हुआ। कुल लाभ कितना हुआ? तो यहाँ पे हमने देखिए कि हमें लाभ नहीं मालूम था, लेकिन हमने आसानी से लाभ निकाल लिया। तो लाभ कितना हो गया? एक हजार रुपये। अब क्रय मूल्य हमको मालूम है तीन हजार रुपये, फॉर्मूला में रख के हम आसानी के साथ इस सवाल को निकाल लेंगे। तो अब हम लाभ कितना निकला था? एक हजार रुपये गुणे सौ बटे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है? तीन हजार रुपये। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये विभाजित हो जाएगा थ्री थाउजेंड। अब यहाँ पे आपको आ जाएगा हंड्रेड अपॉन थ्री। अब इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेंगे, इसको हम डिवाइड कर लेंगे। डेसिमल का डिवीजन मैंने आपको सिखाया है। थ्री थ्री जा नाइन, टेन में से nine one zero, three three जा नाइन, टेन में से नाइन वन, डेसिमल लगेगा जीरो उतरेगा, थ्री थ्री जा नाइन, टेन में से नाइन वन, और एक बार हम और करेंगे दशमलव के दो अंकों तक, तो थ्री थ्री जा नाइन और वन। अब हम इसको यहीं पे छोड़ दे रहे हैं डेसिमल के दो अंकों तक, यानी हमारा जो प्रतिशत लाभ निकला वो कितना निकला? Thirty three point three three percent. क्योंकि लाभ हमें प्रतिशत में निकालना है तो हम इसके आगे प्रतिशत का चिन्ह लगाएंगे। तो आपने देखा कि कितनी आसानी से हमने फॉर्मूला पे रख के हमें जो चीजें हमें मालूम है, क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, लाभ प्रतिशत, लाभ, तो और जो नहीं मालूम है उसको हम निकाल सकते हैं। और यदि हमें फॉर्मूला पता है तो हम बड़ी आसानी से अपने सवाल को हल कर सकते हैं। तो बच्चों एक और उदाहरण के साथ अब हम चलते हैं। यहाँ एक नया तरह का सवाल है, उसको देख लेते हैं। राजू ने अपना मोबाइल रुपए तीन हजार में बेचा। तो राजू ने अपना मोबाइल रुपए तीन हजार में बेचा, तो यहाँ पे तीन हजार क्या हो गया? ये विक्रय मूल्य हो गया, यानी सेलिंग प्राइस हो गया। तो उसे 25% की हानि हुई। यहाँ पे उसको क्या हो रहा है? लॉस हो रहा है। तो मोबाइल का क्रय मूल्य पूछा गया है, तो यहाँ पे आप क्रय मूल्य पूछा गया है। तो क्रय मूल्य का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि क्रय मूल्य किस कंडीशन में, उस कंडीशन में जब हानि हो, तो जब हानि हो तो क्रय मूल्य क्या हो जाएगा?
सौ गुणे विक्रय मूल्य, सौ माइनस हानि प्रतिशत। सौ गुणे विक्रय मूल्य बटे सौ माइनस हानि प्रतिशत। अब आप इस फॉर्मूले में आप रख के आराम से जो है क्रय मूल्य निकाल लेंगे। अब सौ गुणे विक्रय मूल्य कितना है? तीन हज़ार बटे सौ माइनस हानि प्रतिशत। तो सौ और हानि प्रतिशत कितना है? पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस। तो ये हो जाएगा hundred into three thousand upon seventy five, twenty five four जा हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव, थ्री वन जा zero zero, four one one thousand से फोर को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा रुपीज फोर थाउज़ेंड। तो आप देख रहे हैं कि बच्चों अब हमारा जो क्रय मूल्य आया वो कितना आया? रुपए चार हजार। यानी कि राजू ने वो मोबाइल चार हजार रुपए में खरीदा था और उसने उसको तीन हजार रुपए में बेचा तो एक हजार रुपए का उसे नुकसान हुआ, यानी उसे पच्चीस परसेंट की हानि हुई। तो आपने देखा कि यदि आप फॉर्मूले को अच्छे से समझेंगे, आप आ, क्या दिया गया है, क्या निकालना है, इसको अच्छे से समझेंगे तो आप आसानी के साथ इन सवालों को हल कर पाएँगे। अब हम अपनी अगली और अंतिम अवधारणा की तरफ चल रहे हैं, जो है साधारण ब्याज या सिंपल इंटरेस्ट। साधारण ब्याज या सिंपल इंटरेस्ट समझने से पहले मैं कुछ टर्म्स आपको बताना चाह रही हूँ। इसको आप बहुत आसानी से समझ पाएँगे, इसको बहुत ध्यान से आप समझिएगा। जो धन जमा किया जाए या उधार लिया जाए वह धन मूलधन होता है। यानी कि हम किसी बैंक में या संस्था में जब कोई धन जमा करते हैं या हम किसी से कोई धन उधार लेते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं? उसे हम मूलधन कहते हैं। वह राशि जो प्रति सैकड़ा मूलधन पर निर्धारित होती है उसे हम ब्याज दर कहते हैं। यानी पर सौ पे जो भी मूलधन है तो पर सौ मूलधन पर जो राशि जो निर्धारित होती है उसे हम क्या कहते हैं? ब्याज दर कहते हैं। क्योंकि ब्याज दर प्रति सैकड़ा पर निर्धारित होती है तो इसलिए ब्याज दर हमेशा परसेंटेज में होती है या प्रतिशत में होती है। किसी निश्चित समय अवधि के बाद मूलधन पर प्राप्त हुए अतिरिक्त धन को हम ब्याज कहते हैं। यानी अगर हमने किसी संस्था में कोई पैसा जमा किया या किसी से उधार लिया कोई पैसा, तो हमें एक डेफिनेट टाइम पीरियड के बाद एक महीना, दो महीना, चार महीना, एक साल, दो साल, पाँच साल बाद जो धन वापस करना पड़ता है उसमें जो एडेड जो हम मनी देते हैं, यानी कि जो एक्स्ट्रा पैसा देते हैं या एक्स्ट्रा पैसा हमें मिलता है उस जगह से, बैंक से या संस्था से, उसको हम क्या कहते हैं?
ब्याज कहते हैं। अब यहाँ पे कुछ फॉर्मूलाज या सूत्र हैं, इनको बहुत ध्यान से समझिएगा। मिश्रधन इज इक्वल टू मूलधन प्लस ब्याज। मिश्रधन यानी टोटल अमाउंट, मूलधन यानी हमारा प्रिंसिपल, ये हमारा ए हो जाएगा, और ये मूलधन प्रिंसिपल अमाउंट जो हम हमने बेसिकली जमा करते हैं या हम उधार लेते हैं, प्लस ब्याज, इसको हम कहते हैं इंटरेस्ट। इसके बाद अगर हमें मूलधन निकालना हो तो हम बड़ी आसानी से इनमें से हमें जो दो चीजें पता होंगी तो हम तीसरी चीज को आराम से निकाल पाएंगे। जैसे अगर हमें मूलधन निकालना है तो मिश्रधन पता है, ब्याज पता है, तो हम आराम से मूलधन निकाल सकते हैं। और अगर हमें ब्याज निकालना है और हमें मिश्रधन पता है और हमें मूलधन पता है तो हम ब्याज निकाल सकते हैं। साधारण ब्याज का फॉर्मूला मैं आपको बता रही हूँ बच्चों, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला, उसको बहुत ध्यान से देखिएगा। साधारण ब्याज या सिंपल इंटरेस्ट इसको हम कहते हैं इंग्लिश में, और एस आई से यहाँ पे हम डिनोट कर रहे हैं। सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या है? मूलधन प्रिंसिपल इनटू दर यानी ब्याज की दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर गुणे समय या टी अपॉन हंड्रेड। यानी कि साधारण ब्याज अगर हमें कैलकुलेट करना है तो मूलधन गुणे ब्याज की दर, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमेशा परसेंटेज में होता है, इसीलिए नीचे सौ से भाग दिया गया है, और गुणे समय। तो इससे इस फॉर्मूला पर बेस्ड आप सारे सवालों को बड़ी आसानी के साथ हल कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, आइए एक एक करके हम देख लेते हैं। सबसे पहले पांच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से रुपए दो हजार का पांच वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। यानी यहाँ पे क्या दिया गया है, पांच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट या दर जो है वो पांच प्रतिशत दी है। मूलधन कितना दिया हुआ है, दो हजार रुपए, ये आपका मूलधन है। और पांच वर्ष, समय कितना दिया हुआ है, पांच वर्ष। और आपको पूछा है कि साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, बहुत ही आसानी से आप इसको हल कर सकते हैं। साधारण ब्याज निकालने के लिए हम सबसे पहले मूलधन कितना है, दो हजार गुणे दर कितनी है ब्याज की दर, पांच प्रतिशत, और उसके बाद समय कितना है आपका, समय है पांच साल, पांच वर्ष अपॉन हंड्रेड, क्योंकि ये प्रतिशत में होती है ब्याज की दर। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ये दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल आउट हो गए, ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड और हंड्रेड फाइव जा फाइव हंड्रेड, तो यहाँ पे रुपीज फाइव हंड्रेड हमारा आंसर आ गया। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, फाइव टू जा टेन, यानी कि अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड और हंड्रेड फाइव जा फाइव हंड्रेड, तो रुपीज फाइव हंड्रेड। तो पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से रुपए दो हजार का पाँच वर्ष का साधारण ब्याज कितना आएगा? रुपए पाँच सौ आएगा। ये हमारा सिंपल इंटरेस्ट निकल गया। एक और सवाल हम देख लेते हैं। रुपए आठ सौ का पाँच वर्ष का मिश्र धन रुपए एक हजार है। रुपए आठ सौ का पाँच वर्ष का मिश्र धन रुपए एक हजार है, तो ब्याज की दर बताइए। अब यहाँ पे रुपए आठ सौ का, तो यहाँ आठ सौ क्या है? यहाँ आठ सौ आपका मूलधन या प्रिंसिपल अमाउंट है, और पाँच वर्ष का यानी टाइम क्या हुआ है, पाँच वर्ष, मिश्रधन आपका रुपए एक हजार है। यहाँ पे आपको मिश्रधन, यहाँ टोटल अमाउंट दिया गया है। टोटल अमाउंट आपको मैंने बताया था कि मूलधन और ब्याज को हम जोड़ देते हैं तो वो मिश्रधन कहलाता है। तो मिश्रधन यहाँ पे रुपए एक हजार है, तो ब्याज की दर, यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा है, यहाँ पे ये दर पूछी है, यहाँ पे ब्याज नहीं पूछा है, तो कोई बात नहीं, हम उसको भी बहुत आसानी से निकाल लेंगे। अब हमें सबसे पहले क्या चाहिए, पहले तो हम फॉर्मूला देखेंगे कि हमें दर पूछी है, तो हम दर निकालने के लिए हम साधारण ब्याज चाहिए, मूलधन चाहिए और समय चाहिए। तो यहाँ पे मूलधन हमारे पास है 800, समय है पाँच वर्ष, लेकिन साधारण ब्याज हमें नहीं पता है। नहीं पता, कोई चिंता की बात नहीं है, बड़ी आसानी से आप अपना ब्याज निकाल लेंगे। साधारण ब्याज का फॉर्मूला है मिश्रधन माइनस मूलधन। तो अगर यहाँ पे मिश्रधन कितना है एक हजार और मूलधन कितना है आठ सौ, तो मिश्रधन में से मूलधन हमने घटा दिया तो रुपए दो सौ आपका साधारण ब्याज आ गया। तो लीजिए आपको ब्याज भी पता चल गया। तो अब आप क्या करोगे, अब आप फॉर्मूले में रखोगे। पहले हम दर का फॉर्मूला, तो rate of interest is equal to यहाँ पे हो जाएगा अब साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट, क्योंकि ये अब ऊपर आ जाएगा, इंटू हंड्रेड अपॉन मूलधन। मूलधन कितना है आपका, मूलधन है आठ सौ और समय, समय है पांच वर्ष। यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट आपने निकाल लिया है, तो अब यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट हम लिख देंगे दो सौ गुणे सौ बटे आठ सौ गुणे पाँच। तो अब आप इसको सॉल्व कर लेंगे।
ये फोर टू जा एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो ये फाइव। और चूंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट हमेशा परसेंटेज में होता है तो हम परसेंटेज का साइन लगा देंगे। देखिए बच्चों कितनी आसानी के साथ हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट पाँच परसेंट निकाल लिया। तो बच्चों आज का हमारा ये भाग यहीं पर समाप्त होता है। अब हम जल्दी से एक बार पुनरावलोकन कर लेते हैं। आइए देखते हैं आज हमने क्या-क्या सीखा। प्रतिशत के द्वारा गणित के किसी अनुपात को व्यक्त किया जा सकता है। प्रतिशत का अर्थ होता है प्रत्येक सौ में से किसी भी वस्तु को खरीदने को क्रय और बेचने को विक्रय कहते हैं। यदि किसी वस्तु का विक्रय मूल्य अधिक है तो लाभ होगा और क्रय मूल्य अधिक है तो हानि होगी। जमा किए गए धन पर मिलने वाले अतिरिक्त धन को हम ब्याज कहते हैं। उस राशि पर जो प्रति सैकड़े मूलधन पर निर्धारित होती है उसे हम ब्याज की दर कहते हैं। लाभ और हानि तथा ब्याज की गणना करने के लिए हमें प्रतिशत की आवश्यकता होती है, इसीलिए हमने प्रतिशत को पहले पढ़ा और लाभ हानि और ब्याज को बाद में पढ़ा। तो बच्चों आज के इस भाग से संबंधित कुछ गृह कार्य मैंने आपको दिया है, आइए जल्दी से उसको भी देख लेते हैं और उसको हम करेंगे। 50 का साढ़े बारह प्रतिशत निकालिए। खादी पर 25 प्रतिशत की छूट मिल रही है, रुपए 360 मूल्य की साड़ी छूट के बाद कितने की मिलेगी? राम ने एक घड़ी रुपए 120 में बेची, उसे 25 परसेंट की हानि हुई, घड़ी का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। क्रय मूल्य रुपए 600 पर लाभ 15 प्रतिशत होने पर विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से रुपए 600 का तीन वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। और अंतिम सवाल है, रुपए 2500 किस ब्याज की दर से पांच वर्ष में रुपए तीन हजार हो जाएंगे। तो बच्चों आज का ये भाग इतना ही। आप इस गृह कार्य को आज पढ़ाए गए भाग की मदद से, अपने ऑनलाइन शिक्षकों की मदद से या फिर मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा विकसित दीक्षा ऐप को अपने एंड्रॉयड फोन पर गूगल प्ले स्टोर में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी मदद से अपनी पाठ्य सामग्री को लेकर इससे भरपूर प्रैक्टिस कर सकते हैं। खूब प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपको ये सवाल अच्छे से आ जाए। अब मैं ऋचा सिंह आपसे विदा लेती हूँ। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। धन्यवाद, नमस्कार।